हेलो गाइज, मैं हूं ओमकार शर्मा और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप CoinDCX pro के अंदर सक्सेसफुली इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हो। देखो, इन्वेस्टमेंट करना बहुत आसान होता है जो CoinDCX app है उसके अंदर, लेकिन CoinDCX pro के अंदर थोड़ी सी नंबर्स वगैरह हमें यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। ये चीज़ें बिड, आस्क, क्वांटिटी, ये थोड़े नंबर ज़्यादा होते हैं, तो ये देख के कभी कभार थोड़ी सी कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है। लेकिन मैं आपको एक बात यहाँ पर और बता दूँ, आप यहाँ पर अगर आपके पास रुपीज़ हैं तो रुपीज़ में तो आप इन्वेस्टमेंट कर ही सकते हो, मतलब डायरेक्ट रुपीज़ से क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास यूएसडीटी क्रिप्टो है डायरेक्ट ही, तो आप क्रिप्टो से भी क्रिप्टो खरीद सकते हो और बिटकॉइन से भी आप यहाँ पे क्रिप्टो करेंसीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो हम आईएनआर से करके देखते हैं। और मैं एक बात और आपको बता दूं, बिटकॉइन पर जब भी आप यहाँ क्लिक करके देखते हो तो लिमिट और मार्केट दो चीज़ें आपको दिखाई देती हैं। लेकिन अगर आप कोई भी क्रिप्टो दूसरी देखो जाके तो वहाँ पे आपको सिर्फ लिमिट इकलौता ऑप्शन दिखाई देता है। कोई सी भी आप देख लो जाके तो वहाँ पे सब पे आपको सिर्फ लिमिट ही दिखाई देता है। तो इनमें अंतर क्या है? देखो, इनमें बहुत ही छोटा सा अंतर है कि ये जो लिमिट है, लिमिट का मतलब होता है कि अगर आप क्रिप्टो को अभी नहीं खरीदना चाह रहे, जैसे कि ये उन्नीस लाख इकसठ हज़ार, नाइनटीन लाख सिक्सटी वन थाउजेंड पे अभी चल रही है, तो मैं इसको अभी नहीं खरीदना चाह रहा, मैं इसको तब खरीदना चाह रहा हूँ जब ये सेवनटीन लाख की हो जाए। ठीक है, तो मैं वहाँ पे लिमिट ऑर्डर ऑप्शन लिमिट कर सकता हूँ। और मेरे पास आईएनआर में इतने आप देख सकते हैं चार सौ तिरानवे रुपये हैं, तो मैं इतने चार सौ तिरानवे रुपये में से 25% जैसे मैं चाहता हूँ तो मैं 25% यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ तेईस रुपये मेरे तब इन्वेस्ट हो जाएंगे जब बिटकॉइन 17 लाख पे पहुँचेगा। पैसे तो अभी कट जाएंगे मेरे क्रिप्टो वॉलेट, मतलब यहाँ से ये जो CoinDCX wallet है यहाँ से पैसे तो अभी कट जाएंगे, लेकिन इन्वेस्ट तब होंगे बिटकॉइन के अंदर जब वो 17 लाख पे पहुँच जाएगा। लेकिन मार्केट में क्या है, मार्केट में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो जाएगी उतने की ही। अभी जितने की ये प्राइस चल रहा है उन्नीस लाख बहत्तर हज़ार का, तो अभी सीधा मेरे चार सौ जो चार सौ तिरानवे रुपये हैं उसका 25% एक सौ बाईस रुपये के बिटकॉइन अभी खरीद जाएंगे। तो ये अंतर होता है लिमिट और मार्केट में। तो हम अब हम यहाँ पे एक जैसे हम बिटकॉइन यूएस हम यूएसडीटी खरीद के देखते हैं। यूएसडीटी पे क्लिक करके बाय, आप यहाँ देख सकते हो एक ही ऑप्शन है लिमिट का, और यहाँ पे 83.36 रुपीज़ की हमें यहाँ पे ये यूएसडीटी मिलेगी। तो मेरे पास यहाँ चार सौ तिरानवे रुपये हैं, मैं उसका 25% मैं चाहूँ तो एक सौ तेईस रुपये में इन्वेस्ट कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं चाहूँ, मैं एक ही यूएसडीटी खरीदना चाहूँ तो मैं नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर जो आईएनआर वैल्यू है वो सौ रुपये से ज़्यादा होनी चाहिए। मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, सौ रुपये से ज़्यादा होनी चाहिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पे 1.2 लेके देखता हूँ, तो ये hundred rupees twenty hundred point twenty three rupees हो गए। और यहाँ पे आपको ये बात और ध्यान रखनी है कि आप जब भी आईएनआर से कोई भी चीज़ खरीदते हो, आईएनआर से जब भी कोई भी क्रिप्टो आप खरीदने जा रहे होते हो तो आपको कोई भी टीडीएस नहीं देना पड़ता। आप देख सकते हो टीडीएस 0%। लेकिन जब भी आप करते क्या कहते हैं इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो तो आपको फीस ज़रूर देनी पड़ती है जो कि 0.2 परसेंट। तो मुझे यहाँ पे 20 पैसे की फ़ीस देनी पड़ रही है CoinDCX को, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सीधा यहाँ पे क्लिक करके बाय पे क्लिक करके जितना भी प्राइस है उसको लेके यहाँ जाके और फोर नाइन्टी थ्री रुपीज़ मेरे पास है, उसका 25 परसेंट मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि सिर्फ इतने ही रुपये इन्वेस्ट हो। मैं यहाँ पे स्वाइप टू बाय कर दूंगा और ये खरीद गए। 1.2 रुपीज़ की जो मेरी यूएसडीटी है वो खरीद गई। यहाँ पर मैसेज आ गया, आईएनआर जो ऑर्डर है वो कंप्लीट हो चुका है, ईमेल भी आ गया, ये दोनों चीज़ें मेरी कंप्लीट हो चुकी हैं, ठीक है। तो मैं इसको इस तरह से इतनी आसानी से कोई भी ज़्यादा बिना टेंशन के खरीद सकता हूँ। अब बेच के देखते हैं, सेल पे क्लिक करके आप यह देख सकते हैं 1.2 यूएसडीटी मेरे पास आ चुकी हैं। मैं यहाँ पे बाय सेल डायरेक्ट इसी ऑप्शन से कर सकता हूँ। सेल करने जा रहा हूँ मैं तो 83.36 रुपीज़ की ये है। मैं यहाँ पे लेके 100% क्लिक करके, और अगर मैं सेल करने जाऊँ तो आप देख सकते हैं 100 रुपीज़ की खरीदी थी, लेकिन मुझे मिलेंगे पैसे 98.83 रुपीज़ मिलेंगे। ऐसा क्यों? यहाँ पे मेरा एक रुपये एक रुपये बीस पैसे के आसपास क्यों कट रहे हैं? इसका मतलब है यहाँ पे मुझे टैक्स देना पड़ रहा है, एक परसेंट टी डी एस देना पड़ रहा है बेचते टाइम। आप देख सकते हैं मुझे बेचते टाइम वन परसेंट का टीडीएस देना पड़ रहा है और फीस देनी पड़ रही है ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट की फीस देनी पड़ रही है। यहाँ पे ये सब लिख रखा है कि एक जुलाई 2022 से हमें टीडीएस देना पड़ रहा है, लेकिन हम उस टीडीएस को क्लेम कर सकते हैं जब हम अपना जो इनकम टैक्स फिलिंग होती है वो करने जा रहे होते हैं प्रॉपर, तो हम वहाँ पर अपने एक परसेंट इस टीडीएस को क्लेम करके वापस रिक्लेम कर सकते हैं, ठीक है, हम वापस भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देख सकते हैं आप कितना आसान है, सेल पे क्लिक करके यहाँ से सेल, और ये पूरा हंड्रेड परसेंट यहाँ क्लिक करके और यहाँ मैं सेल कर दूंगा, स्वाइप टू सेल, ये तुरंत सेल हो गया। 1.2 यूएसडीटी मेरी सेल हो गई। इतना आसान है यहाँ पर क्रिप्टो में खरीदना बेचना, क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट करना। लेकिन मैं आपको एक बात यहाँ पे और बता दूं, आप यहाँ पे डायरेक्ट भी, मैंने आपको बताया था, आप डायरेक्ट बिटकॉइन से, जैसे मेरे यहाँ पर मेरे पास 1.2% की यूएसडीटी थी तो मैं उस यूएसडीटी से डायरेक्ट ही यहाँ पर बिटकॉइन खरीद सकता था, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मेरे पास जब थी तब मेरे पास 1.4 यहाँ लिख के आ जाता, 1.2 सॉरी, तो मैं वहाँ से 100% डाल के और यहाँ से जितने भी बिटकॉइन आते 0.00 कुछ परसेंट बिटकॉइन आते तो मैं उसकी खरीद सकता था यहाँ पर डायरेक्ट स्वाइप टू बाय। लेकिन ये बात ध्यान रखने वाली थी कि यहाँ पे 100 रुपीज़ का होना चाहिए था और ख़रीदते टाइम मुझे यहाँ पे टीडीएस भी देनी पड़ती, क्योंकि आईएनआर में सिर्फ आपको टीडीएस नहीं देनी पड़ती, लेकिन जब आप क्रिप्टो से क्रिप्टो खरीद रहे होते हो तो आपको टीडीएस यहाँ पर एक परसेंट खरीदते टाइम देनी ही पड़ती है, लेकिन आईएनआर में खरीदते टाइम आपको टीडीएस नहीं देनी पड़ती। तो इतना ही था इस वीडियो में। आशा करता हूं आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जानने को जरूर मिला। अगर मिला तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप CoinDCX डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप जरूर वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करना बिल्कुल भी ना भूलें, हमारी वेबसाइट पर जरूर जाएं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thanks for watching this video. अपना ध्यान रखें, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।